हाँ जी, कभी ना कभी तो ज़िंदगी में अब तक इतने बड़े हो गए, कभी ना कभी तो ऐसा दर्द फील करोगे जो बहुत सीवियर है, जिसको बर्दाश्त से बाहर है। मान लो पथरी का दर्द उठ गया तो बहुत बर्दाश्त से बाहर होता है, या किसी ने डंडा फेंक के मार दिया, घट्टा खुल गया, बहुत खून भरा है, बर्दाश्त से बाहर हो रहा है, या एक्सीडेंट हो गया, हाथ टूट गया, हड्डी चटक गई, बाल आ गया, बहुत दर्द हो रहा है, या ऑपरेशन हुआ है मम्मी का, मम्मी का नहीं मतलब किसी का भी ऑपरेशन हुआ है तो वहाँ पे वो टाँके वाँके भर देते हैं तो वहाँ पे बहुत पेन होता है। तो ऐसे पेन को कम करने के लिए डॉक्टर एक pain killer injection ठोक देता है, वो भी कूल्हे पे। अब कूल्हे पे इंजेक्शन ठोका है और यहाँ पे मेरा हाथ टूटा, यहाँ पे वो दर्द ठीक हो गया। How it's possible? कभी ना कभी तो दिमाग में आया होगा कि इंजेक्शन काम कैसे करता है, या किसी भी तरह की गोलियां खा लेते हैं हम, वो काम कैसे करते हैं। तो आज हम इंजेक्शन के बारे में बात कर रहे हैं और अगली बार जब मिलेंगे तो गोलियों के बारे में बताएंगे। हमारी पूरी बॉडी में रिसेप्टर्स होते हैं जिन्हें nociceptors बोला जाता है। नोसी रिसेप्टर्स का काम होता है सिग्नल को ब्रेन तक पहुंचाना। अब यहाँ कट लगने के बाद यहाँ बहुत तेज पेन हो रहा है, मैंने इंजेक्शन ठोक दिया। ठोकने के बाद यहाँ पे एक हार्मोन होता है, हार्मोन बोले यहाँ इसे बोले केमिकल, जिसको बोलते हैं प्रोस्टोग्लैनिन। प्रोस्टोग्लैनिन का काम क्या होता है कि यहाँ पे इंजरी वाले पार्ट पे वो रिलीज़ होता है, रिलीज़ होने के बाद ब्रेन तक सिग्नल पहुँचाता है कि बेटा ब्रेन जी आपके यहाँ पे दिक्कत हो रही है तो इसको संभालो आके। तो यहाँ पे पता लग जाता है। आपको पीठ में लगा तो पीठ से रिसेप्टर्स उसको ले जाके यहाँ देंगे, तो यहाँ पे पता लग गया प्रोस्टोग्लैनिन की वजह से कि भैया दिक्कत कहाँ पे हो रही है। अब pain killer क्या करता है, pain killer ठोका, ठोकने के बाद वो उस प्रोस्टोग्लैनिन को ही ब्लॉक कर देगा, यानी मेन जगह को ही ब्लॉक कर देना, तो कोई रिसेप्टर्स पे सिग्नल नहीं जाएगा और ब्रेन तक बात पहुंचेगी नहीं। तो भैया पहुंचने से पहले इसको कत्ल कर दिया। अब कत्ल कर दिया तो पता ही नहीं लगेगा ना पेन कहाँ हो रहा है। तो होता क्या है कि pain killer का असर पाँच छः घंटे तक रहता है, तो पाँच छः घंटे, हर छः घंटे में मतलब हम tramadol दे सकते हैं। एक अच्छा खासा pain killer है। tramadol देने के बाद इतने में बॉडी को रिकवरी करने का थोड़ा टाइम मिल जाता है, पेन फील नहीं हो रहा है तो रिकवरी का टाइम हो गया, और धीरे धीरे करके वो चीज़ें भर जाती हैं, घाव भर जाते हैं, या कहें कुछ भी कहें कि बॉडी में एक पूर्णता आ जाती है, टिश्यू कवर अप हो जाते हैं, तो ऐसा होता है। और 20 साल के बाद ही देना चाहिए, अगर आप 20 साल से छोटे हैं तो उसको नहीं देना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे छोटे-छोटे और इंजेक्शन भी हैं, दर्द करने के लिए गोलियाँ खिलाई जाती हैं, डिक्लोफिनेक या कहें tramadol की गोलियाँ आती हैं, अल्ट्रोकेट टाइप की, तो वहाँ पे गोलियाँ दे देते हैं बच्चों के लिए, लेकिन इंजेक्शन 20 साल के बाद ही लगना चाहिए और यही एक अच्छा तरीका है। इसके अलावा हम आपसे कुछ नहीं कहना चाहते यार, अगर आप नए हो तो भाई साहब हमने, मम्मी चाय बना देना, नए मेहमान हैं हमारे, हाँ मैं सब्सक्राइब के लिए बोल दूंगा, देखो सब्सक्राइब के लिए मम्मी बोल रही है तो मम्मी के लिए सब्सक्राइब कर देना, मम्मी चाय बनाई तो चाय पी के जाना, और अगर पुराने हैं तो लाइक कर देना और शेयर करके चले जाना। थप्पड़ ऐसा नहीं मारूंगा आपको, आपको आप तो मेरे आ, मतलब सब्सक्राइबर हो ना, सब्सक्राइबर को ऐसे नहीं कहते। तो भाई लाइक कर देना, शेयर कर देना और कमेंट करना मत भूलना। आज मैं कमेंट मांगूंगा, मुझे कमेंट चाहिए किसी भी तरह का, गाली नहीं निकलनी चाहिए थोपड़े से, ठीक है। बस आज के लिए इतने। Thank you for watching, love you all, bye, signing off.